आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अरबी की बहुत ही मज़ेदार सब्जी। आपने भी कई बार बनाई होगी, लेकिन आज मेरे तरीके से बना करके देखिएगा, बहुत ही मज़ेदार बनेगी। तो अरबी को मेरे यहाँ घुइयाँ बोला जाता है, आपके यहाँ क्या बोलते हैं ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो सबसे पहले हमने घुइयाँ को अच्छे से धो लिया है और इनको हम डालेंगे प्रेशर कुकर में। साथ ही में यहाँ पर मैंने चार पाँच साबुत मिर्चें ले ली हैं, तो इनको भी हम साथ में डाल देते हैं। अब कुकर को रखेंगे हम गैस में और इसका ढक्कन बंद करके इसमें दो सीटियाँ आने देंगे। यहाँ पर बहुत ज़रूरी बात, हमें अरबी को बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है। ज़्यादा उबालने से ना जब हम इसकी सब्जी बनाते हैं ना तो बहुत ही मैशी मैशी हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा चिपचिपापन रहता है। तो हम इसमें सिर्फ दो विसल्स दिलाएंगे ताकि ये पक तो जाए लेकिन बहुत ज़्यादा ओवर कुक ना हो। दो सीटियों के बाद इसका प्रेशर निकल चुका है, तो हम घुइयाँ को चेक कर लेते हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि घुइयाँ देखिएगा बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं हुई हैं, पक तो गई हैं लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं गली हैं। ये देखिए, आप इस तरह से दबा करके चेक भी कर सकते हैं। बस यही चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो बस इनको तुरंत ही हम ठंडे पानी में डाल देते हैं, वरना ये रखी रखी बहुत ज़्यादा गल जाएंगी और हमें इनको गलाना नहीं है। हमने मिर्च भी अलग निकाल ली है, तो मिर्च की हम डंठल को अलग कर लेंगे और घुइयाँ को हम पानी से अलग कर लेंगे और इनको ठंडा होने के बाद छील लेते हैं। तो इस सब्जी में हम घुइयाँ को ठंडा करने के बाद ही इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि ठंडा होने के बाद ये थोड़ी सी सख्त हो जाती हैं और बहुत मैशी मैशी नहीं रहती हैं। अब बस हम इनको चाकू की मदद से कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर इन चीज़ों का ध्यान देना ज़रूरी था, इसलिए मैंने आपको ये सभी चीज़ें बताई थी। अब हम लेंगे ग्राइंडिंग जार, इसमें हम डालेंगे साबुत लाल मिर्चें, साथ ही में हम एक चम्मच भर करके डालेंगे साबुत धनिया। ये मैंने प्याज ली थी एक बड़े साइज़ की, जिसको हमने रफली काट लिया है। तो आधी प्याज को हम इसके साथ डाल देंगे और आधी प्याज का इस्तेमाल हम सब्जी बनाते समय करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे पाँच छः कली लहसुन की और इनको हम अच्छे से पीस लेते हैं। थोड़ा सा पानी डाल देते हैं ताकि ये जल्दी से पिस जाएं। हमने सभी को पीस लिया है और जो हमारा मसाला है बिल्कुल रेडी हो चुका है। बहुत ही प्यारा सा इसका कलर आ गया है। तो इस मसाले को आपको बहुत ही ज़्यादा स्मूथली नहीं पीसना है। अगर आप बहुत ज़्यादा चलाएंगे तो ये एकदम स्मूथ हो जाएगा। तो थोड़ा सा आपको दरदरा टाइप का इसको रखना है। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर हमने कढ़ाई ले ली है और इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल को हम गर्म होने देंगे। अब हमने जो अरबी को काट के रखा हुआ था, इस अरबी को हम तेल में डालेंगे। अब हम हाई फ्लेम पर अरबी को बढ़िया से सुनहरा होने तक तल लेंगे। ठंडा होने की बजाय से ये आपस में चिपकेंगी नहीं और बहुत ही बढ़िया एक एक अरबी सुनहरी हो जाएगी, यानी कि फ्राई हो जाएगी।
तो लीजिए, हमने इसको दो तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लिया है। इनका सुनहरा कलर हो चुका है। अब हम अरबी को अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। तो लीजिए, अरबी हमारी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है तो इनको हम साइड में रख देते हैं। और फिर से हमने एक कढ़ाई ले ली है, आप उसी कढ़ाई में भी बना सकते थे, बट मैं अधिकतर सब्जियाँ मोटे तले की कढ़ाई में ही बनाना पसंद करती हूँ। तो बस कढ़ाई में हमने आधा चम्मच के करीब तेल डाला है। तेल को हम गर्म होने देंगे और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा जीरा। साथ ही में हमने जो प्याज बचा करके रखी हुई थी, हम प्याज डाल देंगे। प्याज को हम बिल्कुल लाइट गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज का कलर हल्का सा सुनहरा हो गया है, तब हम इसमें हींग डालेंगे और इसको भी अच्छे से एक बारी मिक्स कर देते हैं। तो प्याज को हमें बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब हमने जो मसाला पीस करके रखा हुआ था, इस मसाले को हम डालेंगे। साथ ही में थोड़ा सा हम पानी क्लीन करते हुए डाल देते हैं। मसाले को अच्छे से एक बार हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही में हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और थोड़े से इसमें हम कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अब हम मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे और बढ़िया से हम इसकी करेंगे भुनाई। मसाले को हमने काफ़ी अच्छे से भून लिया है, तो बस अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और साथ ही साथ इसमें हम नमक भी डाल देते हैं। तो स्वादानुसार आप नमक डालें और बस इनको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा मसाले को और अच्छे से भून लेंगे ताकि जो धनिया की खुशबू है वो अच्छे से मसाले के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए। तो लीजिए, मसाला बहुत अच्छे से भून चुका है, बढ़िया सी खुशबू आने लगी है और इसका आप टेक्सचर देखकर समझ सकते हैं कि एकदम चेंज हो गया है। तो बस अब हम इसमें डाल देंगे फ्राई की हुई अपनी अरबी या घुइयाँ। फ्राई करने से क्या होता है, जो अरबी में चिपचिपापन रहता है ना, वो नहीं रहता और दूसरी चीज़ इसका टेस्ट बढ़ जाता है। अरबी अपने आप में ही बहुत टेस्टी हो जाती है, इनमें सौंधापन आ जाता है। तो अरबी को हम मसाले के साथ अच्छे से एक मिनट तक और भून लेते हैं। मसाला अच्छे से कोट हो चुका है अरबी में, तो अब हम इसमें डालेंगे एक गिलास भर करके पानी और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब बस हमें कुछ नहीं करना है, केवल हम इसको अच्छे से पकाना है। तो इसको हम बिना ढके ही दो तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर बढ़िया से पकने देते हैं। तो दो तीन मिनट बाद हमारी जो arbi ki sabji है बन कर के बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बिल्कुल देसी अंदाज में हमने आज की arbi ki sabji बनाई है। हमारे गांव में इसी तरह से बनाई जाती है। तो इस तरह से बनी हुई arbi ki sabji बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, बहुत ही मसालेदार टेस्टी चटपटी सब्जी बनती है।
तो चलिए अब हम सब्जी को अलग बोल में निकाल लेते हैं। तो आपने कई बार arbi ki sabji बनाई होगी, एक बार आप मेरे इस तरीके से ट्राई करके देखिएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, तो भाई इसे ट्राई करना तो बनता है। तो बस गर्मा गर्म arbi ki sabji को एंजॉय करिए रोटी, नान, तंदूरी रोटी के साथ। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आपको आज की ये arbi ki sabji की रेसिपी खूब अच्छी लगी होगी।
तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिएगा। मैं आपके लिए एक बहुत ही मज़ेदार नाश्ता की रेसिपी लेकर के आई हूँ। जब भी कुछ बाज़ार का मज़ेदार खाने का मन हो ना, तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ एकदम चीज़ी आलू की रेसिपी। इसके लिए चार उबले आलूओं को हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। अब हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, शिमला मिर्च, साथ ही में थोड़े से करी पत्ता, अदरक, और यहाँ पर जाएगा थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा जीरा, नमक और यहाँ पर ओरिगेनो एक चम्मच हम डालेंगे, नींबू का रस, और बस सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर। अब हम इसमें डालेंगे एक कप कॉर्नफ्लोर या फिर मैदा भी डाल सकते हैं और इसको अच्छे से डोके जैसे बना लेंगे और इसके हम दो बराबर हिस्से करेंगे और इस हिस्से को फिर से हम मैदा से कोट करेंगे और मोटा मोटा बेल लेंगे। तो दोनों ही हिस्सों को हमें इसी तरह से मोटाई में बेल लेना है। ये मैंने लिया है क्यूब चीज़। चीज़ के हम छोटे छोटे से इस तरह से क्यूब्स कट करेंगे और इनको हम इस तरह से रख देंगे। दूसरे हिस्से को इसके ऊपर रख करके अच्छे से दबा देंगे। चाकू की मदद से इसके हम ट्रायंगल शेप कट कर लेंगे और इनको अच्छे से शेप अप दे देंगे। तो बस ये ट्रायंगल रेडी है। तो इनको हम डायरेक्टली तेल में डाल करके बढ़िया सुनहरा होने तक तल लेंगे। इससे इनके अंदर जो चीज़ है वो मेल्ट हो जाएगा। एकदम यूनिक रेसिपी बन करके तैयार है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिएगा। Thank you.